Hello students, welcome to Vision and Navigation. मैं हूँ वंदना लाहौरा और आज हम पढ़ेंगे chapter number 14 water. Yes, we use water for various activities in our house like bathing, brushing, drinking, washing clothes, washing utensils, toilets, cleaning floor etcetera. बहुत सारी एक्टिविटीज़ हम करते हैं, ठीक है। तो water is very much useful for us, we know this. Let's read our chapter. Suppose for some reason your family gets only one bucket of water every day for a week. Imagine what would happen. अगर हमारी जो फैमिली है दिन में एक बाल्टी ही पानी पूरी फैमिली को मिले तो क्या होगा? सपोज करो, इमेजिन करो, क्या हमारा पूरा दिन का काम हो सकेंगे? क्या जो टॉयलेट, किचन, क्लीनिंग, गार्डनिंग जैसी बहुत सारी इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज़ हैं, क्या हमारे हमारे लिए एक बाल्टी पानी काफ़ी है? नहीं। What are the other activities you would not be able to do? कौन सी अदर एक्टिविटीज़ है जो हम नहीं कर पाएंगे? What would happen if we do not have easy access to water for a long period? अगर क्या हो अगर हमें बहुत लंबे समय तक पानी जो है वो आसानी से अवेलेबल ना हो। अभी तो हमने जो टैप है उसे खोला और घर में पानी आ गया, पर अगर ऐसा ना हो तो क्या होगा? Apart from drinking, there are so many activities for which we use water. Drinking के अलावा भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ है जिसमें हमें पानी की आवश्यकता होती है। Do you have an idea about the quantity of water we use in a single day? क्या तुम्हें आइडिया है कि हम पूरे दिन में लगभग कितना पानी इस्तेमाल कर सकते हैं? तो हमें जैसे यहाँ पे जो ये 14.1 टेबल दी हुई है, इसमें हम देख रहे हैं कि कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ है जिसमें हम पानी का इस्तेमाल करते हैं। वो तो आपको भी पता है, फिर भी हम इस टेबल को देखते हैं। Drinking, brushing, bathing, washing utensil, washing clothes, toilets, cleaning floor, जिसमें गार्डनिंग है, क्लीनिंग व्हीकल है, बार बार हमारा हाथ धोना है, हैंड वॉशिंग है, कपड़े कपड़े धोना या अननेसेसरी पानी जो वेस्टेज है वो तो आया ही नहीं। फिर इसका मतलब हमें बहुत सारा पानी जो है चाहिए होता है पूरे दिन में। So how much water do we use? कितना पानी हम इस्तेमाल करते हैं? इसके लिए हमें किताब में एक एक्टिविटी दी हुई है जिसमें तुम्हें क्या करना है कि पूरे दिन में जो ये टेबल जो है इसमें आपको कितना पानी, अप्रॉक्सीमेटली कितना पानी आपने पूरे दिन में इस्तेमाल किया वो लिखना है, ठीक है।
कि drinking, brushing, bathing, washing utensil, ये सब जो है आपने कितना पानी इस्तेमाल किया। तो उसके बाद आपको पता चलेगा कि हमारे हमारे लिए पानी कितना इम्पोर्टेंट है। तो each activity done by us और our family members, if we note those activity we find that lot of water is used but so much water is wastage wasted also. बहुत सारा पानी वेस्ट भी किया गया। तो पानी को बचाने के लिए हम क्या यूज़ कर सकते हैं? हम बहुत सारे तरीके हैं पानी बचाने के जो कि हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो ये एक्टिविटी आप अपने घर पे करके दे सकते हैं। You now have a rough idea as to how much water your family use in a day. ये एक्टिविटी करने के बाद हमें एक आइडिया लग जाएगा कि हमारी फैमिली जो है वो पूरे दिन में लगभग कितना पानी इस्तेमाल करती है। जैसे दो दिन एक दिन पानी ना आए घर में तो क्या होगा कि टैंक खाली हो जाएंगे और हमें आइडिया लग जाता है कि अब इतना पानी है, ये तो आज आज ही के लिए काफ़ी है, कल के लिए दूसरा अरेंजमेंट करना पड़ेगा। तो हम आइडिया लगा सकते हैं। तो उसी प्रकार हमें पता है कि हमारी फैमिली कितना पानी इस्तेमाल करती है। Can you estimate the amount of water used by you for personal cleanliness in a day? क्या तुम आइडिया लगा सकते हो कि तुम पर्सनल अपने बॉडी को साफ़ करने के लिए साफ़ सफाई में कितना पानी इस्तेमाल करते हो? Using this information calculate the amount of water needed by your family in a year. तो इस जो खुद की ये इन्फॉर्मेशन है ये तुम्हारे एक जने के लिए, और अगर फैमिली में पांच मेंबर हैं तो उन पांचों की कितनी रिक्वायरमेंट है, तो और फिर एक दिन की रिक्वायरमेंट को आप 365 डे की रिक्वायरमेंट में कन्वर्ट करो तो हमें पता चलेगा कि साल भर में हम कितना पानी इस्तेमाल करते हैं। यही एक्टिव ये जो इस पैराग्राफ में हमें ये बताया गया है कि हम साल भर में लगभग कितना पानी इस्तेमाल कर सकते हैं। Now find the number of people that live in your village. और अब हमारी फैमिली का हमने साल भर का है पांच मेंबर का पता लगा लिया कितना water यूज़ होगा। उसी प्रकार फिर आपको पूरे विलेज में लगभग अपने पेरेंट्स से या बड़ों से आप आइडिया लो कि कितने इस हमारे टाउन में कितने लोग हैं या फिर इस गली में या इस स्ट्रीट में कितने हाउसेज हैं। एवरी मेंबर पता लगा लो लगभग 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 कितने लोग होंगे, तो हम उससे भी आइडिया लगा सकते हैं। Now you now get an idea of the amount of water needed by your village और टाउन इन अ ईयर। तो इस प्रकार हमें एक आइडिया हो जाएगा कि हम कितना अब हमको आइडिया हो गया है कि हम एक दिन में कितना पानी इस्तेमाल करते हैं या पूरा विलेज जो है या टाउन है, स्ट्रीट है, वो कितना पानी इस्तेमाल करते हैं। Boojho wonders whether people live in different regions of our country get the same amount of water. Are there regions where people do not get? Are there regions where people do not get adequate amount of water? क्या ऐसे भी इलाके हैं जहाँ पे पानी प्रॉपरली अवेलेबल ना होता हो, तो फिर वो लोग कैसे मैनेज करते हैं?
You have listed a number of activities for which you use water. हमने बहुत सारी एक्टिविटीज़ के नाम लिखे जिनमें हम पानी का इस्तेमाल करते हैं। तो do you think our water requirement is limited to activities like this? हमारे पानी की जो रिक्वायरमेंट है वो इन एक्टिविटीज़ तक ही लिमिटेड है। We use wheat, rice, pulses, vegetables and many other food items every day. हम ये आइटम्स इस्तेमाल करते हैं, साथ में पानी का भी इस्तेमाल करते हैं। We know that some of the fibres that we use for making fabric come from plant. तो is water not needed to grow this? तो अगर हम समझते हैं कि हमारा जो पानी की रिक्वायरमेंट है सिर्फ नहाना धोना, हाथ धोना, घर की सफाई करना, कपड़े धोना, इसमें ही इस्तेमाल हो रहा है, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि हम जो भोजन करते हैं, जो हमारा फूड आइटम्स हैं वो प्लांट से आते हैं मोस्टली, और जो कपड़े हैं, फाइबर्स, फैब्रिक्स हैं, वो भी मोस्टली प्लांट से आते हैं, तो उनको उगाने के लिए भी water की आवश्यकता होती है। Can you think of some more uses of water? पानी के और क्या-क्या यूजेज हो सकते हैं? Water is used in industries for producing almost all the things that we use. सभी इंडस्ट्रीज़ में, फैक्ट्रीज़ में, चाहे वो कोई भी सामान मैन्युफैक्चर करती हो, उसके लिए पानी की आवश्यकता होती है। So we need water not only for for our daily activities but also for producing many things. बहुत सारी चीज़ें प्रोड्यूस करने के लिए भी हमें पानी की आवश्यकता होती है, खेती बाड़ी के लिए, इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चरिंग के लिए भी, फैक्ट्रीज़ में, और कोई भी इंडस्ट्री देख लो, कोई भी कंपनीज देख लो, वहाँ पे पानी की ज़रूरत होती है। सो बिन पानी सब सून, ऐसा कहा जाता है। तो अब पहेली क्या कहती है? पहेली wants to tell you that the about two glasses of water are required to produce each page of book. Book हमें पहेली बताती है कि एक पेज बनाने के लिए किताब का दो ग्लास पानी की आवश्यकता होती है। वेरी स्ट्रेंज है ना? तो अबाउट अब एक और चीज़ की हमें ये पता है कि about two third of the earth is covered with water. आपको हमारी अर्थ का जो two third, two third of our earth is covered with water, चाहे वो water जो है वो आइस के रूप में हो, आइसबर्ग्स हों, वेपर्स हों, क्लाउड्स हों, ठीक है, और ओशियन में है वो पानी, और किसमें हो सकता है, लेक्स, रिवर्स, ठीक है, ये सारे वाटर सोर्सेज हैं जिसे जहाँ से हम पानी को प्राप्त करते हैं। रेन वाटर जो है वो मोस्टली ह्यूमन एक्टिविटीज़ के लिए कंपनसेट करता है। रेन हमारे जो पानी की आवश्यकता है वो बरसात से होती है और खेती का जो काम है क्रॉप्स का, वो मोस्ट ऑफ द टाइम बारिश पे ही डिपेंड करता है। The water in the oceans and seas has many salt dissolve. और ओशियन का जो पानी है उसमें सॉल्ट डिजॉल्व है, तो वो हमारे लिए पीने योग्य नहीं है। तो धरती के ऊपर पीने योग्य पानी कितना है? अगर आप एक बाल्टी पानी को बोलें कि ये अर्थ के ऊपर जितना भी पानी है वो है एक बाल्टी पानी, इसमें से एक चम्मच पानी आप जब निकालोगे वो पीने योग्य होगा, अगर हम आइडिया लगाएं तो एक एस्टिमेट ये कहता है। We get water from ponds, lakes, rivers, wells और फ्रॉम अंडरग्राउंड रिसोर्सेज। तो हम पानी कहाँ कहाँ से प्राप्त करते हैं? यहाँ पे बोला हुआ है where do we get water? We get water from ponds, lakes and wells. A part of this underground water, भूमिगत पानी जो है वो भी बहुत इम्पोर्ट ज़रूरी है प्लांट्स के लिए। ये बहुत ही मेन सोर्स है, रिसोर्सेज है water का, अंडरग्राउंड पानी water जो होता है वो। तो we where do you get the water that you use? Some of you may say we draw. अगर आपसे पूछा जाए कि आप पानी कहाँ से प्राप्त करते हैं जो तुम इस्तेमाल कर रहे हो वो पानी, तो कुछ लोग कहेंगे कि हम वो जो पानी है वो रिवर से लेते हैं, कोई स्प्रिंग से, पॉन्ड, कुएँ जो होते हैं, वेल होते हैं, हैंडपम्प होते हैं, और सम अदर माइट से कुछ ऐसा भी कह सकते हैं कि we get water from taps, हम नल से प्राप्त करते हैं पानी को। तो have you ever wondered where water in the taps? अब हमें पूछना, अगर टैप से आप पानी पीते लेते हो तो टैप्स में कहाँ से आता है पानी? Water that we get from taps is also drawn from a lake और रिवर और वेल। मतलब किसी भी पर्टिकुलर एरिया में जो टैप water जो है वो वहाँ के उस एरिया के आसपास कोई लेक हो सकती है, कोई भी रिवर हो सकती है, या फिर जो नहरें होती हैं जहाँ पे नदियाँ, लेक्स, पॉन्ड्स या पानी, बरसात का पानी अधिक नहीं होता तो गवर्नमेंट जो है हमारी जो सोशल हेल्प के लिए क्या करती है कि नहरें, जिन्हें हम कैनाल्स कहते हैं, जहाँ पे पानी अधिक होता है वहाँ से नहरें बुलाई जाती हैं और शहरों को और किसानों को सप्लाई करा जाता है water. तो इनडायरेक्टली जो ये टैप में water आता है वो कहीं ना कहीं इन रिसोर्सेज से ही हमारे घर तक पहुँचता है और उसके बाद उसको यूज़ करने लायक, उसको पीने योग्य बनाने, बनाकर उसको ट्रीट करके, ट्रीटमेंट करके water का एक नेटवर्क से, पाइप के नेटवर्क से हमारे घर तक पहुंचाया जाता है।
Water in taps come from rivers, lakes, borewells and wells. Handpump जो होते हैं उन, उनको बोरवेल्स कहते हैं, वेल्स, ठीक है। Each of us may be getting water into our home in different ways. हम में से सभी जो हैं पानी जो है अलग-अलग तरीके से प्राप्त कर रहे होंगे। But finally allow all of us get water from the same sources. But अगर इनडायरेक्टली देखा जाए तो हम सब लोग जो हैं पानी सेम सोर्स से लेते हैं, जो कि है pond, lakes, rivers and wells. तभी तो अगर हमसे पूछा जाए कि हम पानी कहाँ से प्राप्त करते हैं तो हम क्या जवाब देते हैं? हमें पानी कहाँ से मिलता है? नदियों से, झीलों से, तालाब जो होते हैं, कुएँ जो होते हैं, रेन water जो है उससे भी। We have discussed some of the sources of water. Where does the water come from? हमने जो है कुछ सोर्सेज के बारे में डिस्कस किया और अब इन पहले तो हमारे घर में पानी कहाँ से आता है हमने ये डिस्कस किया। घर के बाद टैप में आता है, ठीक है। अब टैप में पानी कहाँ से आता है? वो आता है रिवर, पॉन्ड, ये जो रिसोर्सेज हैं इनसे आता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन is कि यहाँ पे पानी कहाँ से आता है? तो वी, अ, ये हमें कहाँ से पता लगाएँगे? अब बूझो क्या कह रहा है। Boojho want you to imagine a day in your life when water supply through tap is not available. Boojho चाहता है कि आप सब एक इमेजिन करो, इमेजिनेशन करो, close your eyes and imagine करो कि आपके जो घर में टैप्स हैं, बाथरूम, किचन, घर के जितने भी टैप्स हैं गार्डन के, वहाँ पे पानी आना बंद हो जाएगा। तो so you have to fetch, और तुमको पानी फेच करना पड़े, लाना पड़े दूर दूर से, ठीक है, उसके लिए स्ट्रगल करना पड़े। तो would you use the same amount of water as on any other day? क्या तुम जितना पानी अब इस्तेमाल कर रहे हो जब तुम्हारे टैप्स में आता है पानी, क्या तब भी तुम उतना ही इस्तेमाल करोगे? क्या तब भी आप अपनी जो, अ, गाड़ियाँ हैं उनको पानी, अ, पाइप लगा के धोओगे? हम्म? बार बार आप अननेसेसरी, अ, टैप की जो लीकेज है या पानी जो वेस्ट होता है वो कहाँ से लेके आओ? वेस्ट वाला पानी तो हम ला नहीं सकते, यूज़ का पानी लाएँगे तो हम मोस्टली क्या करेंगे, इवन हो सकता है हमें तो नहाना भी, अ, स्किप करना पड़े, अगर मटका भर भर के सर पे रख के कहीं दूर से लाना पड़ा पानी तो क्या करेंगे, पीने का पानी ही लाया जा सकेगा, ड्रिंकिंग water, और कुकिंग के लिए यूज़ होगा उसका, नहाना धोना तो बाद की बात हो जाएगी, ठीक है। इसलिए पूजो हमें बताना चाहता है कि हमें पानी की इम्पोर्टेंस समझनी चाहिए। This is earth. अब अर्थ की ये इमेज जो है ये हमें क्या बताती है कि ocean cover a major part of the earth. Earth जो है ये हमें पूरी ब्लू नज़र आ रही है, क्यों? क्योंकि ये पूरी water से कवर है। तो अर्थ जो है अबाउट टू थर्ड Two third of the earth is covered with water and most of this water is in oceans. और जो मोस्टली जो ये पानी, पानी है वो कहाँ है? ओशियन में है और सीज में है, समुद्र में और महासागरों में। तो water in the ocean and sea is not drinkable, potable नहीं है और नमकीन है, सलाइन है। ओशियन का जो पानी है वो क्या है? सलाइन है, S A L I N E, saline मतलब सॉल्टी है, ठीक है। सलाइन का मतलब होता है सॉल्टी है। तो उसको, uh, we can not drink it, we can not use it for our domestic purpose, agriculture के लिए यूज़ नहीं हो सकते। और सभी के घरों के आसपास नदियाँ ही नहीं हैं तो सभी के घरों के आसपास समुद्र तो हो ही नहीं सकते। इसीलिए पानी की जो सप्लाई है वो, अ, कहीं ना कहीं से करनी पड़ती है। सभी जगह बराबर बारिश नहीं होती, सभी जगह नदियाँ और रिवर पॉन्ड लेक्स नहीं होते हैं। तो ये पानी जो है, सर्कुलेशन जो है वो कैसे होता है वो हम इसमें देखेंगे। तो चलो पढ़ते हैं इसको। Do you know that about two third of the earth is covered with water? Most of this water is in ocean and seas. ये हमने अभी भी देखा। The water in the ocean and sea has many salt dissolved in it. जो पानी है ओशियन का और सीज का, वो उसमें बहुत सारे सॉल्ट्स हैं, मिनरल्स हैं जो उसको सलाइन बनाते हैं, नमकीन बना देते हैं। So it is not fit for drinking and other domestic agricultural and industrial need. ये हमारी डोमेस्टिक, एग्रीकल्चरल और इंडस्ट्रियल नीड को पूरा नहीं करता। You might have heard, आपने सुना होगा famous line rhyme of the ancient mariner written by S T की water water everywhere nor any drop to drink. मतलब ओशियन में अगर आप जाके आपको खड़ा कर दिया जाए तो आप क्या बोलोगे, चारों तरफ पानी ही पानी है, पीने के लिए एक ड्रॉप भी नहीं है, इसका मीनिंग ये है। तो 1798 में ये उन्होंने एंशिएंट कोई, अ, मैरिनर थे, समुद्री, अ, यात्री जो थे, उन वो सब बड़ी बड़ी लंबी लंबी यात्राओं पे जाया करते थे। तो उन्होंने महसूस किया होगा ऐसा कि आज तो पानी की, पीने का पानी कभी हो सकता है शिप पे ख़त्म हो गया हो, तो वो अपना पूरा स्टोरेज लेके जाते थे, बट कभी ख़त्म भी हो सकता है, यात्रा लंबी हो जाए, बीच में तूफान आ जाए, किसी आइलैंड पे रुकना पड़ जाए, तो ऐसा हुआ होगा। तो, अ, here the poet has described the plight of sailors on a ship lost in the ocean. ये जो है यहाँ पे, अ, इस कवि ने जो सेलर्स थे, यात्री जो थे, समुद्र के जो यात्री होते हैं, उनको उनकी जो व्यथा थी वो बताई है, जिनकी शिप गुम हो गई हो ओशियन में।
Yet ocean play an important role in supplying the water that we use. Ocean जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है water सप्लाई के लिए। Do you find this surprising? अभी तो मैंने बताया है कि ना पानी जो है वो ओशन का वो सॉल्टी होता है, तो कैसे फिर वो आ, हमारे रिक्वायरमेंट को कंप्लीट करता है? ये तो एक सरप्राइजिंग है ना, कंफ्यूजिंग भी है। तो after all the water that we use is not salty. जो हम पानी यूज़ करते हैं क्योंकि वो तो सॉल्टी नहीं होता, तो फिर वो समुद्र का पानी नहीं हो सकता। तो many of us lives live in places far away from the ocean, और हम में से मोस्टली लोग जो हैं वो समुद्र से हम तो बहुत बहुत दूर रहते हैं। तो कैसे हम हम कह सकते हैं कि जो ओशियन है वो हमें हमारे घर तक पानी की सप्लाई करने में हमें हेल्प करता है या बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, कैसे करता है? तो आइए पढ़ते हैं। Does the water supply in these places also depend on the oceans? तो जो हमने ऊपर प्लेसेस पढ़ी थी, कौन कौन सी? पॉन्ड्स जो पढ़ा, पॉन्ड्स हैं, रिवर्स हैं, ठीक है, ये जो हैं ये इनमें क्या सप्लाई ओशियन करता है? रिवर्स, वेल्स, पॉन्ड्स, लेक्स में। How come the water from these sources is not saline anymore? तो फिर इनसे जो पानी मिलता है वो नमकीन क्यों नहीं रहता, सलाइन क्यों नहीं रहता? That is where the water cycle comes in. तो इससे फिर हमें पता चलता है दिमाग में कि क्यों नहीं रहता। कुछ ऐसा होता है जब हो सकता है ना ओशियन हमको पानी भेजता है, ओशियन ने हमको पानी भेजा और हमारे तक आते आते वो सॉल्टी नहीं रहा। अब ये क्या है, यही हम पढ़ेंगे। ये है water साइकिल। तो water साइकिल क्या है? आपने सबसे पहले water साइकिल हम पढ़ेंगे डायग्राम के थ्रू, पर सबसे पहले हम देखते हैं कि इस पैराग्राफ में क्या दिया हुआ है। डिसअपियरिंग ट्रिक ऑफ water, पानी जो है डिसअपियर हो जाता है। How many times have you notice that water spilled on a floor dries up after some time? कितनी बार हमने देखा है कोई भी पानी जो है वो फ्लोर पे गिर गया, वो उड़ गया, गायब हो जाता है। Water जो है वो कपड़े हम धूप में सुखाते हैं वहाँ से गायब हो जाता है। बारिश जो होती है, गीली सड़कें होती हैं, छतें होती हैं, दीवारें होती हैं, वहाँ से भी पानी बारिश के बाद डिसअपियर हो जाता है। तो where does this water go, ये पानी जाता कहाँ है आखिरकार? कपड़े सुखाए धूप में, आप देख रहे हैं यहाँ पे कपड़े सूखे हुए हैं, तो सनलाइट सन दिखा रखा है और पानी जो है वो गायब हो रहा है। तो ऐसा कहाँ चला जाता है पानी? तो water की जो मेन प्रॉपर्टी है वो क्या है? Water की तीन स्टेट्स हैं। पानी जो है हमें कौन कौन सी तीन स्टेट्स में देख सकते हैं? एक तो सॉलिड, लिक्विड एंड गैसेस। इन तीन स्टेट्स में हम पानी को देखते हैं। तो which water with salt dissolve in its heat, what did we find?
एक्टिविटी सिक्स जो थी चैप्टर फाइव में, water with salt dissolve in it was heated. अगर हम पा, पानी को अंद, पानी के अंदर सॉल्ट डिज़ोल्व करके उसे गर्म करेंगे तो क्या होगा, बहुत ज़्यादा गर्म कर दें पानी पूरा गायब हो जाएगा और जो कंटेनर है जिसे हम, जिसमें हम गर्म कर रहे थे उसमें खाली सॉल्ट बचेगा। तो the water क्या हो जाता है, water इवेपोरेट हो जाता है। तो हमें पता है ना सॉलिड से लिक्विड में बदल सकता है पानी और गैस में बदल सकता है, सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस, गैस से वापस लिक्विड हो सकता है। तो ये एक water की खासियत है। तो ये जो खासियत है वो इवेपोरेशन, कंडेंसेशन दो इसकी प्रॉपर्टी है water की। तो वही जो है इस साइक, ये जो साइकिल हमें पढ़नी है वाटर साइकिल, उसको संचालित करती है। The water evaporated and the salt was left behind. This activity gives us an idea that on heating water, water changes into vapor. We also realize that from this activity that water vapor does not carry away the salt. हमें इससे एक और बात पता चली कि जो पानी जो है जब इवेपोरेट होता है तो वो अपने साथ सॉल्ट के पार्टिकल्स को उठा के उड़ नहीं सकता, है ना, सॉल्ट को नहीं ले जाता, सॉल्ट को छोड़ देता है और वाटर वेपर्स, water की जो स्टीम है वो ही उड़ती है, क्योंकि अगर वो सॉल्ट को उठा के उतनी ताकत नहीं है कि वो बहुत ज़्यादा हैवी हो जाता है तो वो नहीं उड़ सकती लेके। तो water vapour so form become a part of the air, और फिर जो वाटर वेपर बने वो क्या बने, एयर का पार्ट बन गए। And can not usually be seen, कई बार तो हमें दिखाई भी नहीं देती। तो we also found that heating is essential to convert water. अब जो पत, हमने पानी गर्म करा और water जो इवेपोरेट हो गया, सॉल्ट पीछे रह गया, उससे हमें तीन बातें पता चली। पहली कि water जो है वो गर्म करने पर वाटर वेपर में कन्वर्ट होता है। दूसरी बात हमें क्या पता चली कि वो सॉल्ट को कैरी नहीं करता, सॉल्ट को नहीं लेके जाता। तीसरी ये पता चली कि ये एक्टिविटी करने के लिए हीटिंग ज़रूरी है, गर्म गर्म टेम्परेचर होना ज़रूरी है। तो फ्रॉम द फील्ड्स, तो इसी प्रकार जो फील्ड्स हैं, roads, rooftops and other land areas हैं, वहाँ पे भी पानी जो होता है वो इवेपोरेट हो जाता है। We also discussed in chapter 5 that to obtain salt water from the sea, समुद्र से नमक प्राप्त करने के लिए भी उनकी, उनकी शैलो पिट्स बनाई जाती हैं, क्यारियाँ बनाई जाती हैं और उससे फिर water इवेपोरेट हो जाता है और पीछे सॉल्ट रह जाता है। तो from where does this water get the high heat it need to evaporate. तो ये, ये जो water जो है अब ये इवेपोरेट हुआ तो इसने हीट कहाँ से ली, हीट कहाँ से मिली हमको? हीट मिली, water को हीट मिली सन से, क्योंकि sun is the ultimate source of energy और हीट का भी अर्थ पे एक सोर्स है।
उसके बाद एक एक्टिविटी है कि take two plates, place one of the plate in sunlight and keep the other under the shade. एक को सनलाइट में रखो और एक को शेड में रखो। उन दोनों में इक्वल अमाउंट ऑफ water डालना है। फिर क्या होता है, cap of, you can use cap of bottle to measure. किसी भी चीज़ से मेज़र करके आप पानी उसमें डाल दो और ये श्योर रहो कि पानी जो डाला है वो इधर उधर गिरे नहीं, मेजरमेंट दोनों का सेम रहे। फिर observe the two plates after fifteen minute. पंद्रह मिनट बाद जब हम देखेंगे तो हम शायद ऐसा हो, शायद ही पाएँ कि दोनों का पानी सिमिलर हो, अगर एक को धूप में रखा है और एक को छाया में। जो प्लेट जो धूप में रखी गई है, सनलाइट में रखी गई है, उसका water जल्दी इवेपोरेट हो जाएगा। तो during the day time sunlight falls on the water in oceans, river, lakes and ponds. दिन के दौरान सनलाइट जो है वो इन चीज़ों पे पड़ती है, लेक्स, रिवर एंड ओशियंस पे। फिर क्या होता है, the field and the other land areas also receive sunlight. और जो सनलाइट तो सभी जगह जा रही है, चाहे वो पौधे हों, पेड़ पौधे हों, लैंड हो, किसी ने कपड़े सुखाए हो, कहीं पे पानी इकट्ठा हो रखा हो किसी खड्डे में, कोई चीज़ दीवार गीली हो, कोई सड़क गीली हो, वहाँ सब पे सनलाइट गिरेगी तो क्या करेगी, वहाँ से water को एवेपोरेट कर देगी। तो इस प्रकार जो पानी इवेपोरेट होता है वो फिर से एटमॉस्फेयर में पहुँच जाता है। As a result water from all these places continuously changes into vapour. फिर क्या होता है, कंटिन्यूसली वेपर में चेंज होता रहता है पानी। अर्थ का जो पानी है वो सनलाइट एवरीडे सन आता है, दिन में सुबह तो सूरज उगता है तो इवेपोरेशन का प्रोसेस शुरू हो जाता है। The salt dissolve in water are left behind, और जो सॉल्ट होता है वो पीछे रह जाता है। ये आप हमने जो एक्टिविटी इन्होंने ऊपर बताई है इसका यहाँ पे एक डायग्राम दिखाया गया है। फिर क्या होता है कि जो छाया में रखा होता है वो पानी, इसमें ये होगा कि जो पानी छाया में रखा है वो जल्दी इवेपोरेट नहीं होता और जो सनलाइट में रखा है वो ऑब्वियसली जल्दी इवेपोरेट होगा। अब यहाँ पे बूजो हमें क्या कहना चाहता है, Boojho has been reading about transpiration. Boojho जो है वो ट्रांसपीरेशन के बारे में पढ़ रहा था। इससे पहले हम ये पैराग्राफ देखते हैं, इसमें क्या दिया हुआ, this farm, this warm and provides heat of evaporation of water. तो during the day time all the air surrounding us get heated. हमारे चारों तरफ जो भी हवा है वो गर्म हो जाती है और ये गर्म हवा जो है वो, अ, water को गर्मी प्रदान करती है जिससे कि वो इवेपोरेट हो जाए। Thus evaporation takes place from all open surface area. सभी जो खुली जगह हैं वहाँ पे इवेपोरेशन का प्रोसेस होता है। As a result water get water vapour gets continuously added to air, और इस वजह से जो water वेपर है वो एयर में कंटिन्यूसली ऐड होते रहते हैं। So that is why we, uh, तो evaporation of water is slow process. जो water का इवेपोरेशन है वो एक स्लो प्रोसेस है, इसलिए हम उसे देख नहीं सकते, बट हम उसका रिजल्ट दे सकते हैं। Why we rarely notice its loss from a bucket full of water. In sunlight evaporation takes place faster. On heating water on a burner its evaporation takes place even faster. इस जितनी ज़्यादा गर्मी होगी उतना जल्दी ही इवेपोरेशन का प्रोसेस होगा। अब loss of water by plants, we know that plants के पास कुछ ऑर्गन्स होते हैं जैसे कि स्टोमेटा। स्टोमेटा कहाँ प्रेजेंट होते हैं? वो लीव्स में प्रेजेंट होते हैं और ये इनका काम क्या होता है? गैसियस एक्सचेंज करना और वाट-, बॉडी में जो प्लांट बॉडी में जो एक्स्ट्रा water है उसे बाहर निकालना, और जो प्लांट बॉडी से एक्स्ट्रा water बाहर निकालने की प्रक्रिया को ही ट्रांसपीरेशन कहते हैं। So we conclude that water vapour enters the air through the process of evaporation and transpiration. एक और इससे हमें ये पता चलेगा इस पैराग्राफ में कि एनवायरनमेंट में water वेपर जो है वो एक और प्रक्रिया जो है जो कि ट्रांसपीरेशन है उसके थ्रू जाती है। तो दूसरा है how are clouds form, कैसे क्लाउड्स बनते हैं। आइस है और एक ग्लास लो। आपने देखा होगा गर्मियों में जब हमें ठंडा पानी पीना होता है तो हम रेफ्रिजरेटर से एक पानी का ग्लास लेते हैं और उसमें थोड़ी आइस डालते हैं, तो थोड़ी देर में वहाँ क्या होता है कि उसके आसपास ऐसे water ड्रॉपलेट्स बन जाती है। The surface of the glass जो है वो, अ, कवर हो जाती है किससे? Water ड्रॉपलेट्स से। तो ये water, पानी तो ग्लास के अंदर है, तो ये water ड्रॉपलेट्स कहाँ से आती है? तो ये water ड्रॉपलेट जो है वो यहाँ एटमॉस्फेयर में जो water वेपर्स हैं जो कि गैसियस फॉर्म में है, स्टीम फॉर्म में है और इनविजिबल हैं, पर इतना इतना एरिया जो होता है ग्लास का वो बर्फ़ डालने की वजह से ठंडा हो चुका होता है। अब ये ठंडा हो गया ना तो यहाँ से यहाँ यहाँ की एयर जो है वो ठंडी हो जाएगी और उसमें जो water वेपर्स हैं वो वेपर जो हैं वो ठंडे होकर लिक्विड में बदल जाएँगे। आपने देखा होगा जब गर्म पानी कर, करा जाता है और गर्म पानी को ढक दिया जाए, गर्म पानी को जब ढक दिया जाएगा तो क्या होगा, उस, अ, उसकी जो स्टीम है वो ढक्कन के ऊपर लग जाएगी। ढक्कन के ऊपर तो वो स्टीम के रूप में लगेगी और जैसे ही हम ढक्कन खोलेंगे हम देखते हैं कि उसके ऊपर water ड्रॉपलेट्स हैं और वो नीचे पिघलने लग जाते, गिरने लग जाते हैं। ढक्कन के ऊपर water ड्रॉपलेट्स आ जाती है और पानी आ जाता है, क्योंकि थोड़ी देर में जो स्टीम जो है पानी से, उबले हुए पानी से निकल कर उड़ के गई थी और रास्ता उसे नहीं मिला तो वो ढक्कन के ऊपर लग जाती है, लिड के ऊपर लग गई, तो वो लिड के ऊपर जो water वेपर्स लगे हुए थे वो ठंडे होने पर वापस लिक्विड में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो यही प्रक्रिया यहाँ पे होती है।
तो अब हम सोचेंगे कि from where do water drop appears on the outer side of the glass. The cold surface of the glass containing iced water, chilled water था, cool the air around it, उसके आसपास की एयर जो है वो ठंडी हो गई। And the water vapour in air, in the air condenses on the surface of the glass. अब जो कंडेंस होके वो कहाँ आ गई, ग्लास की सरफेस पे आ गई। तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, कंडेंसेशन कहते हैं। ठीक है, condensation it is the process of conversion of water vapour into water droplets on cooling. क्या है condensation? Conversion of water vapour into droplets. अब इसमें ये बताया गया। फिर नेक्स्ट क्या है कि क्लाउड, और इसी अब क्लाउड कैसे बनते हैं। The process of condensation plays an important role in bringing water back to the surface of the earth. तो कंडेंसेशन का जो प्रोसेस है वो एट पहले तो इवेपोरेशन प्रोसेस हुआ। इवेपोरेशन से जो अर्थ का पानी था वो इवेपोरेट होकर कहाँ चला गया, एटमॉस्फेयर में चला गया। अब एटमॉस्फेयर से उस पानी को अर्थ पे कैसे लाया जाएगा, तो वो काम कौन करता है, कंडेंसेशन प्रोसेस करता है। तो the process of condensation plays an important role in bringing water back to the surface of earth. How does it happen, ऐसा कैसे होता है? As we go higher from the surface of the earth we get it get cooler. When earth की सरफेस से ऊपर जाने पर टेम्परेचर कम होता जाता है। When the air moves up, हवा ऊपर जाती है तो वो ठंडी हो जाती है, ठंडी होएगी तो जो भी वाटर वेपर ऊपर हैं, हवा में चले गए हैं इवेपोरेट होकर वाटर वेपर्स, वो वापस ठंडे होंगे और लिक्विड्स में, लिक्विड में बदल जाएँगे। एट किसी एक पर्टिकुलर हाइट के ऊपर जाकर क्या होगा, air become so cool that water vapour present in in it condenses. इतनी ठंडी हो जाती है कि जो उसमें वाटर वेपर हैं वो कंडेंस होकर टाइनी ड्रॉपलेट्स में बदल जाते हैं और जिनको वाटर ड्रॉप ऑफ वाटर में बदल जाते हैं, जिन्हें ड्रॉपलेट्स कहा गया है। तो it is these tiny droplets that remain floating in the air and appear to us as clouds. तो यही टाइनी ड्रॉपलेट जो है वो एक दूसरे के साथ जो चिपक जाती हैं और हमें बादलों के रूप में दिखती है। और जब बादल जो हैं इन ड्रॉपलेट्स को होल्ड करने में बड़ी होती जाती हैं ये बूंदें, जब साइज जो है इतनी इतनी तो ठीक है आपस में करने पर हर एक बूंद जब बड़ी होती जाएगी तो क्लाउड जो है वो उसको कैरी नहीं कर सकेगा और उसके लिए वो हैवी हो जाएगी और उसको नीचे गिरा देगा, तो फिर वे वो वजन से नीचे आ जाती है। So it's so happen that many droplets of water come together to form large size Drops of water. Some drops of water become so heavy that they begin to fall. कुछ इतनी हैवी हो जाती है कि वो नीचे गिरना शुरू हो जाती है, जिसे हम बारिश कहते हैं। These falling water droplet are what we call rain. Thus water in the form of vapour goes into air by evaporation and transpiration. तो वाटर वेपर जो है वो ऊपर जाते हैं और नीचे आते हैं, कौन से दो प्रोसेस से? इवेपोरेशन और कंडेंसेशन से। और ऊपर जाता है पानी कौन से दो प्रोसेस से? ट्रांसपीरेशन एंड इवेपोरेशन। अब हेल क्या होते हैं? हेल जो होते हैं ना, जिन्हें हम ओले कहते हैं, है ना, ओलावृष्टि होती है, ओले, ये होते हैं हेल्स। ये क्या होते हैं कि, और स्नोफॉल, स्नोफॉल कैसे होता है और हेल्स कैसे होते हैं, रेन्स कैसे होती है। रेन तो जब बारिश हुई वाटर ड्रॉपलेट्स नीचे आ गई, टेम्परेचर थोड़ा गर्म रहा, पर अगर टेम्परेचर ऊपर का टेम्परेचर तो ठंडा था ही, नीचे का टेम्परेचर जब नीचे भी टेम्परेचर ठंडा रहता है तो जो वाटर ड्रॉपलेट्स हैं वो लिक्विड में कन्वर्ट ना होके ऐसी एज it is snow के रूप में आ जाती हैं या जमी हुई हो जाती है, वो जम जाती हैं उन, तो वो हेल बन जाती हैं। फिर back to the oceans. Snow in the, what happens to the water that rain and snow brings to different region of the earth? Almost all land surfaces are above the level of oceans. जितनी भी लैंड सरफेस है वो ओशियन से ऊपर है। Most of the water that falls on the land as rain and snow sooner or later get back to the ocean. जितना भी पानी जो है अर्थ पर आता है बारिश और स्नोफॉल के दौरान, बारिश और स्नो के रूप में, वो सारा का सारा किस में चला जाता है? ओशियन में, जल्दी या डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्टली कभी ना कभी ओशियन में ज़रूर जाएगा नदियों के द्वारा। तो snow in the mountain melts into, into water and this water flows down the mountain in the form of streams and rivers. जो स्नो है वो माउंटेन्स में मेल्ट होती है और वो नीचे बहकर नदियों के रूप में आती है, स्ट्रीम्स के रूप में और नदियों के रूप में, और वो नदियाँ जो है बाद में ओशियन में जाके मिल जाती है। और ये पानी रास्ते में जब तक ओशन में नहीं पहुंचता, हम ह्यूमन बींग्स जो है इसे कैसे ना कैसे इनडायरेक्टली डायरेक्टली हमारे घर तक पहुंचा के यूज़ करते हैं। द रेन वाटर, ये देखो यहाँ पे rain water flows down in the form of stream and rivers. The rain water also fills up the lakes. जो रेन वाटर है वो झ-, झीलों को और तालाबों को भी भर देता है। बावड़ियाँ जो बनी होती है, आर्टिफिशियल लेक होती हैं, टंकियाँ होती हैं, जितना भी जहाँ भी ह्यूमन बींग्स ने अगर कंटेनर्स बना रखे हैं तो उनको रेन वाटर भर देता है। A part of the rain water gets absorbed. एक, अ, कुछ पानी जो है वो नदियों, पोंड, नदियों में जाता है, तालाबों में जाता है, झीलों में जाता है, और रेन वाटर का कुछ हिस्सा जो है वो ग्राउंड भी एब्जॉर्ब करता है। आपने देखा होगा कि इस मिट्टी में गिरकर पानी गायब हो जाता है। तो some of this water is brought back to the air by the process. और ये पानी जो है वो वापस से इवेपोरेट भी हो जाता है गिरते ही, ट्रांसपीरेशन में भी से भी जाते है। ये वाला पानी जो है वो ट्रांसपीरेशन से कैसे जाएगा? सॉइल पे गिरेगा, प्लांट एब्जॉर्ब करके उसे ट्रांसपीरेशन के थ्रू बाहर निकाल देंगे यूज़ करने के बाद। So the rest seeps in तक, बाकी जो पानी है वो ज़मीन में चला जाएगा, अंडरग्राउंड जाता जाएगा, नीचे जाता जाएगा और वहाँ पे वो ग्राउंड water के रूप में स्टोर हो जाएगा। Open wells are fed by the ground water. जो अब कुएँ जो हैं ना, कुएँ आपने सुने होंगे नाम, वेल होते हैं, वेल्स जो होते हैं उनमें पानी जो दिख रहा होता है, हम कुएँ में अगर आपने कभी देखा हो या पेरेंट्स के साथ जाके आप कभी झाँक के उसमें देखो, ऊपर किसी कुएँ में जाली लगी हो तो क्या पाओगे कि वो जो पानी है वो क्या है, वो ग्राउंड water है। Ground water is the source of many lakes as well. Ground water जो है बहुत सारी लेक्स जो हैं उनका सोर्स है। लेक्स में पानी कहाँ से आता है? वो ग्राउंड water से आता है, क्योंकि नदियाँ तो पहाड़ों से चल के आ रही है, हम पता लगा सकते हैं यहाँ पे पानी कैसे आया। पर अगर कोई ऐस इस प्रकार का एरिया है, यहाँ पे चारों तरफ लैंड हो, तो फिर इसमें पानी कहाँ से आया? ये पानी आता है ग्राउंड water से। It is also this ground water which is drawn by hand pump, और यही ग्राउंड water जो है वो हैंड पंप के द्वारा और ट्यूबवेल के द्वारा हम बाहर निकालते हैं और यूज़ करते हैं। The more hand pump, ज़्यादा से ज़्यादा हैंड पंप लगाना, ट्यूबवेल्स लगाना ग्राउंड water के लिए नुकसानदेह है। Paheli wants to share a concern with you in those area where the land has little or no vegetation. कुछ एरिया ऐसे होते हैं जहाँ पे पेड़ पौधे नहीं लगे हैं। The rain water flows away quickly. आपको बताना चाहती है पहले कि वहाँ पे पानी, रेन water जो है वो बह जाता है क्विकली, वहाँ पे रुकता नहीं है, तो वहाँ के ग्राउंड water जो है उसकी लेयर जो है वो ग्राउंड water जो कम हो जाता है, ग्राउंड water कम होगा और वो टॉप लेयर ऑफ सॉइल को भी उड़ा के ले जाता है बहता हुआ पानी। तो there are few areas where most of the land is covered with concrete. और तो कुछ एरिया ऐसे हैं जहाँ पे कंक्रीट है, सड़कें हैं, तो दिस रिड्यूस द सीपेज. और इसकी कंक्रीट और सड़कों की वजह से जो पानी है वो क्या होता है, लैंड में, ज़मीन में, ग्राउंड में जाता ही नहीं है, वो बहकर कहीं और चला जाता है और वेस्ट हो जाता है। तो ग्राउंड water की अवेलेबिलिटी जो है वो कम हो जाती है, इसलिए पानी को कंजर्व करना बहुत ज़रूरी है। We know that water brought back to the surface of the earth by rain. हम जानते हैं कि जो पानी जो सरफेस पे वापस आया है वो किसके द्वारा लाया गया है, वो रेन के द्वारा लाया गया है। हेल यानी ओले और स्नो यानी बर्फ़। तो गोज बैक टू ओशन, ये सारा पानी वापस ओशन में चला जाएगा। The water from the ocean and surface of the earth goes into air vapours. तो ये जो चक्र है फिर से चलता जाएगा, रिटर्न होगा। तो ये क्या कहलाता है, water साइकिल कहलाता है। The circulation of water in this manner is known as water cycle.
This circulation of water between ocean and land is a continuous process and this maintains the supply of water on land. यह we can see this is diagram of water cycle. We can see in the cloud formation, evaporation process, condensation and precipitation. जब रेन water जो है वो वापस नीचे आता है उसको प्रेसिपिटेशन कहते हैं और वो ग्राउंड water को रिचार्ज करता है। ग्राउंड water जो है वो रेन water से रिचार्ज हो जाता है, फिर से कंप्लीट हो जाता है। अगर बारिश नहीं होती है तो रेन ग्राउंड water जो है वो धीरे धीरे कम होता जाता है। Now how can we conserve water? What if it rains heavily? अगर बारिश बहुत तेज़ होती है तो क्या होगा? The time, duration and the amount of rainfall varies from place to place. एक जगह से दूसरी जगह पर जो टाइम है, किस कितने लंबी बारिश, कितनी देर तक बारिश होनी है, कौन से मंथ में होती है, कित, कितनी तादाद में होती है, ये जो है रेनफॉल का जो पैमाना है ये हर जगह का अलग अलग है। In some part of the world it rains throughout the year. कुछ एरिया साल भर बारिश होती है, कहीं पे बारिश बिल्कुल नहीं होती है, कहीं पे बहुत कम होती है, ठीक है। और in our country most of the rainfall occurs during the monsoon season. हमारे इंडिया में कंट्री में क्या होता है कि मोस्ट ऑफ द बारिश जो है, रेनफॉल जो है वो मानसून सीजन में होता है, जो कि जुलाई, अगस्त अगस्त सितंबर जो मेन है उनमें। तो रेन ब्रिंग रिलीफ, मोस्टली तो रेन जो है वो एक राहत की राहत का काम करती है, गर्मियों के बाद आती है तो हमें बहुत राहत मिलती है, उससे खेतीबाड़ी का काम, एग्रीकल्चर का काम जो है वो शुरू किया जा सकता है। पर एक्सेस रेन से हमें प्रॉब्लम्स भी होती है, क्योंकि water की जो शहरों में पानी को बाहर निकालना, शहर से बाहर निकालने के रास्ते जो हैं वो जाम हो जाते हैं कचरे से, तो वो बाढ़ ले आते हैं। और कहीं पे अगर बारिश नहीं होती है तो वहाँ पे सूखा आ जाता है, ड्रॉट्स। एक ही टाइम पे एक कंट्री में ऐसा हो सकता है कि बाढ़ भी आ रही है और दूसरे इलाके में ड्रॉट हो रहा है, सूखा पड़ा हुआ है। तो are you aware of the difficulties faced by the people living in this area? तो ऐसे एरिया जहाँ पे जल्दी जल्दी बाढ़ आ जाती है या फिर सालों तक सूखा पड़ा रहता है, ड्रॉट रहती है, तो उनकी क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है, हमें अवेयर होना चाहिए, हमें जानना चाहिए। You should also search about it all the students. आप इसके बारे में जानिए, इसके फैक्ट्स जानिए। What happens to the animal and the vegetation in this condition? ऐसे इलाकों में रहने वाले एनिमल्स का और पेड़ पौधों का क्या होता होगा? Try and find out about this by talking to your parents, neighbours and by reading about this from newspaper and magazine. इसको हमें जानकारी रखनी चाहिए। How can we conserve water? Water conservation कैसे किया जा सकता है? वो तो रेन water हार्वेस्टिंग है। रेन water हार्वेस्टिंग क्या होता है? Storing rain water for reuse. Rain water harvesting.
क्या है? Storing water for reuse. Reuse के लिए पानी को स्टोर करा जाता है। How can we conserve? We can conserve, ऐसी सिचुएशन ना हो इसके लिए हम पानी को कंजर्व कर सकते हैं by creating this type of condition. Rain water harvesting is the collecting rain water in this way which we can see in our picture. Roof top rain water harvesting हो सकती है, ठीक है। तो this was all about this chapter. Now question answer. Fill up the blanks in the following. इसमें फिल अप ब्लैंक्स को फिल करना है हमें। The process of the process of changing of water into vapour, its vapour is called vaporization भी हो सकता है और आप इवेपोरेशन भी कहते हो, उसको हम लिख सकते हैं वेपोराइजेशन। नेक्स्ट है the process of changing water vapour into water. Water vapour का water में कन्वर्ट होना, वाटर वेपर से वाटर में कन्वर्ट होने को क्या कहेंगे? हम कहेंगे कंडेंसेशन। नेक्स्ट है no rainfall for a year or more may lead to, एक साल से अधिक अगर बारिश ना हो तो क्या होगा वहाँ पे? ड्रॉट हो जाएगा, सूख सूखा हो जाएगा। और एक्सेसिव रेन में cause flood. Now state for which each of the following whether it is due to evaporation और कंडेंसेशन। हमें जो ये सिचुएशन दी गई है वो कंडेंसेशन की वजह से हो रहा है कि इवेपोरेशन से। Water drop appears on the outer surface of glass containing cold water, ये किसकी वजह से होगा? कंडेंसेशन की वजह से। नेक्स्ट है steam rising from wet clothes while they are ironed. जो भी गीले कपड़ों पे जब आयरन की जाती है तो जो स्टीम निकलती है वो कौन सा प्रोसेस है? That is evaporation. Next, fog appearing on a cold winter morning. Fog appearing on a cold winter morning is condensation, क्योंकि जो एटमॉस्फेयर में वेपर्स थे वो ठंड की वजह से वाटर ड्रॉपलेट्स में बदल गए और हवा हमारे जो यहाँ पे नीचे आ जाते हैं तो धुंध हो जाती है। Black board dries up after wiping is evaporation.
Steam rising from a hot griddle when water is sprinkled on it. गीले बर्तन पे या तवे पे पानी डाला जाए तो वो पानी जो है वो स्टीम में कन्वर्ट होता है, that is again evaporation. Evaporation. Now which of the following statement is true or false? Water vapor is present in air only during the monsoon. False. Water vapor evapora-, water evaporates into air from ocean, rivers, lakes, but not from the soil. False. The process of water changing into vapor is called evaporation. That is true. The evaporation of water takes place only in sunlight. D का false. छाया में भी होता है पर स्पीड में नहीं होता। Water vapour condenses to form tiny droplets. Water vapour जो है वो कंडेंस हो गए टाइनी ड्रॉपलेट्स में in the upper layer of air where it is cooler. E का है true. Next question, suppose you want to dry your school uniform quickly. अगर आप अपनी स्कूल यूनिफॉर्म जल्दी से ड्राई करना चाहते हैं तो, अ, would would spreading it near an अंगीठी और हीटर हेल्प? क्या उन, उसको किसी अंगीठी या हीटर के पास रख दोगे, स्प्रेड कर दोगे, सुखा दोगे तो ये तुम्हें हेल्प करेगा? इफ़ येस हाउ, अगर हाँ तो कैसे? Yes, spreading wet uniform near an अंगीठी और heater will help us to dry uniform because इससे जो हीट है, because they are source of heat. Heater and अंगी-, अंगीठी both are source of heat, और जो हीट है वो हेल्प इवेपोरेशन। हेल्प भी लिख सकते हो यहाँ पे, आप लिख सकते हो इंक्रीज। तो heat which vaporizes the water of the wet uniform and help in drying. Take out a cooled bottle of water from the refrigerator and keep it on a table. ठीक है, after take some time you notice a droplet of water around it. थोड़ी देर बाद उसके आसपास तुम्हें वाटर ड्रॉपलेट मिलेगी, क्यों, वाई? इसमें आप वो डायग्राम बनाएंगे जो आपका टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है वो, और आंसर में लिखेंगे कि since the water bottle is very low temperature in the refrigerator, it has cool surface when this water bottle expose to moist air. The vapor in the air strikes and the cool surface and condenses to form water droplet. The condensed water droplets stick around the water bottle and can be seen as a puddle of water around it. ठीक है, क्या हुआ, अ, ये मैंने पहले एक्सप्लेन किया, आपको डायग्राम के साथ ये लिखना है। Question number 6, to clean their spectacles people often breathe out on glasses.
ठीक है। To make them wet, explain why the glasses become wet. Glass जो है वो गीले कैसे हो जाते हैं? तो द एयर, इसमें हम आंसर में लिखेंगे answer 6, the air which we breathe out contains water vapor. The water vapor, water vapor condensed, water vapour जो है वो कंडेंस हो गए बाहर आके हमारे माउथ में। वो पहले अंदर थे जब तो गर्म थे तो स्टीम के फॉर्म में थे, और बाहर आए तो ठंडे होके, जैसे ही ठंडे ग्लास के ऊपर लगे, स्पेक्स पे लगे, चश्मे पे लगे, वो ठंडे हो गए और वो वाटर वेपर लिक्विड में कन्वर्ट हो गए, और जो ग्लास है वो क्या हो जाता है, वेट हो जाता है। How are clouds form, cloud कैसे बनते हैं, इसके लिए आप क्या करेंगे, मैं बताती हूँ। आप जो आपकी बुक में जो प्रोसेस दिया हुआ है, the water present on the earth surface evaporates, इसको स्टेप्स में कैसे लिखेंगे, फर्स्ट स्टेप लिखोगे the water present on the earth surface evaporates due to heating effect of sunlight. Second step लिखेंगे this water vapour reaches high in the atmosphere, the air becomes cool and water vapour converts into tiny drops of water called droplets. These tiny water droplets some come together to, एक साथ आके एक दूसरे के चिपक जाएँगी और लार्ज साइज का ड्रॉप बना लेती हैं, और जब लार्ज साइज की ड्रॉप बनेगी तो क्लाउड बन जाएगा। वो क्लाउड जो है वो by the condensation of water vapour at high altitude, ऊपर जाकर हाई एल्टीट्यूड में जाके कंडेंसेशन की वजह से क्लाउड्स बनते हैं। Next question is when does a drought occur, drought कैसे होती है, सूखा कैसे पड़ता है, ड्रॉट कब होती है? When there is absence of rainfall और a little rainfall for a long period of time, then it creates a scarcity of water in that area. The soil also continues to lose water by evaporation and transpiration and becomes dry, and ground water may also become scarce which lead to drought. तो आई होप बच्चों आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। अभी एग्ज़ाम आएँगे, जैसे ही छुट्टियाँ ख़त्म होंगी तो ये आपको हेल्प करेगा। Thank you. Subscribe my channel, like करो, शेयर करो एंड मज़े करो।